एक छोटे से aadivasi बच्चे ने एक अमेरिकन पर तीर से वार कर दिया जो सीधा उसके हाथ में पकड़ी हुई बाइबल में जाके लगा। ये बात है दो हज़ार अठारह की, जब jhon allen chau सत्ताईस साल का एक अमेरिकन जो क्रिश्चियनिटी से इस हद तक प्रभावित था कि वो भारत के north sentinel island जाकर वहां के जानलेवा आदिवासियों को जीसस के बारे में जानकारी देने और उन्हें क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करने का फैसला करता है। जॉन नवंबर दो हज़ार अट्ठाईस को अंडमान निकोबार island पहुंचकर ट्राइब्स के बारे में रिसर्च करता है और कुछ दिन बाद अपना काम शुरू कर देता है। वो sentinel island तक चलने के लिए कुछ मछुआरों से बात करता है, लेकिन इस खतरनाक और गैर कानूनी काम के लिए कोई भी तैयार नहीं होता। आखिर में जॉन एक मछुआरे को पच्चीस हजार रुपये देकर sentinel island चलने के लिए राजी कर लेते हैं। चौदह नवंबर दो हज़ार अठारह की रात छब्बीस साल के jhon allen chau रात के अंधेरे में island के लिए निकले ताकि कोस्ट गार्ड उन्हें देख ना पाए। वे अपने साथ सेंटिनल जाति के लोगों के लिए कुछ गिफ्ट भी लेके चले, जैसे कैची, सूखी हुई मछलियाँ, कुछ फिश हुक, फुटबॉल और एक वाटरप्रूफ बाइबल लेकर वे पंद्रह नवंबर दो हज़ार अठारह की सुबह इस island के पास पहुंचे। उसने मछुआरे को कुछ दूर से ही इंतजार करने को कहा और अपनी कश्ती लेकर तट की ओर बढ़ गया। वो देखता है कि वहां कुछ घर है और साथ ही उसे औरतों की आवाज भी सुनाई दी। जॉन अपनी कश्ती को एक जगह पर खड़ी करके देखता है कि वहां पर कुछ सेंटिनल जाति के लोग अपने हाथ में भाले और तीर लेकर उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। जैसे ही वो लोग नजदीक आए, जॉन ने उन लोगों से कहा कि मैं आपसे प्यार करता हूँ, जीसस भी आपसे प्यार करते हैं। उन्होंने देखा कि उस समय सेंटिनल जाति के लोग काफी अग्रेसिव दिख रहे थे। वे उन्हें तीर से मारने ही वाले थे कि जॉन वहां से भाग निकले। अगले दिन जॉन फिर से वहां पहुंच जाता है, लेकिन इस बार नॉर्थ के हिस्से में। उसने देखा कि सेंटिनल जाति के लोग उसकी ओर देखकर कुछ जोर जोर से चिल्ला रहे हैं। वैसे उसे ये लोग क्या बोल रहे थे ये तो समझ नहीं आया, लेकिन इतना जरूर समझ में आया कि वे लोग काफी गुस्से में थे। ये लोग जो भी कुछ बोलते जॉन भी उसे दोहराने लगा। सेंटिनल जाति के लोग इसे देखकर काफी जोर जोर से हंसने लगे। उन्हें हंसता हुआ देख जॉन धीरे धीरे उनके करीब जाने लगा। जॉन अपने साथ लाए हुए तोहफे उन्हें देना शुरू कर देते हैं। एक यंग लड़का और एक छोटा सा बच्चा अपने हाथ में तीर और कमान लेकर तोहफे लेने के लिए आगे आए। जॉन उन तोहफों को देकर आदिवासियों को बाइबल का पाठ समझाना शुरू कर देते हैं। तभी एक बच्चे ने तीर निकालकर जॉन पर वार कर दिया। तीर सीधा जाकर जॉन की बाइबल में लगा। जॉन डर के मारे वहां से भाग निकला और तैरते हुए किसी भी तरह अपनी बोट तक पहुंचा। रात को अपनी बोट पर जाकर उसने डायरी में लिखा कि भगवान, क्या यह island शैतान का आखिरी पड़ाव है जहां किसी ने भी आपका नाम नहीं सुना और शायद सुन भी नहीं पाएगा। जॉन ने अपनी डायरी में लिखा कि उसे डर है कि कहीं सेंटिनल aadivasi उसे मार न डाले, कहीं वो अपनी जिंदगी की आखिरी शाम न देख रहा हो। वो आगे लिखता है कि मैं मरना नहीं चाहता, इसलिए मुझे इस जगह से चले जाना चाहिए। लेकिन जॉन इस सेंटिनल जनजाति के लोगों को जीसस का पाठ पढ़ाने की ठान चुका था, इसलिए उसने अपने पेरेंट्स को एक लेटर लिखा कि अगर उसकी इस प्रयास में जान चली जाती है तो वे सेंटिनल लोगों को इसके लिए दोषी ना ठहराएं।
सोलह नवंबर दो हज़ार अठारह की रात को फिर से एक बार जॉन बोट लेकर sentinel island की ओर निकल पड़ता है, लेकिन इस बार जॉन वापस नहीं लौटता। काफ़ी देर इंतजार करने के बाद उसके साथ गया मछुआरा देखता है कि जॉन की बॉडी को आदिवासियों ने उठाया हुआ है। मछुआरा समझ चुका था कि जॉन को इन आदिवासियों ने मार डाला। उसने जॉन के कहे मुताबिक तट पर जाकर जॉन के दोस्त और उसके माँ बाप को ये खबर दे दी। तो चलिए अब जानते हैं कहाँ है ये island. भारत के अंडमान और निकोबार island ग्रुप, जिसमें पाँच सौ से ज़्यादा छोटे बड़े island हैं। इनमें से सिर्फ अड़तीस में ही लोकल लोग रहते हैं, जबकि बारह टूरिस्ट के लिए खुले हुए हैं। ये सभी island तीन जिलों में डिवाइड किए हुए हैं, जो है नॉर्थ अंडमान, मिडिल अंडमान और साउथ अंडमान। इसकी राजधानी है पोर्ट ब्लेयर, जो कि साउथ अंडमान में है, और north sentinel island यहाँ से सिर्फ पचास किलोमीटर दूर है। कहा जाता है कि जो कोई भी उस ओर जाता है या पहुंचने की कोशिश करता है, वो वहां कदम रखते ही मौत के घाट उतार दिया जाता है। इस island पर रहने वाली सेंटिनली जनजाति ने आज तक किसी भी भारी हमले का सामना नहीं किया है। रिसर्च के मुताबिक ये लोग छोटे कद के होते हैं और इनकी भाषाई समानताओं के आधार पर इन्हें जारवा समुदाय का बताया जाता है। इस island पर मनुष्य की मौजूदगी तो साठ हजार साल पहले से है। ये लोग अभी भी पाषाण काल के सामान और हथियारों का इस्तेमाल करते हैं। भारत सरकार ने भी इन जनजातियों को संरक्षित करने के कानून बनाए हैं, इसलिए इस क्षेत्र में प्रशासन के अलावा किसी भी बाहरी व्यक्ति का प्रवेश निषेध है। यहाँ तक कि फोटो खींचना या कोई फिल्म बनाना भी कानूनन जुर्म है। साल उन्नीस सौ इक्यानवे में आखिरी बार यहाँ से जनजाति के लोगों ने प्रशासन की टीम से कुछ नारियल लिए थे। इसके बाद से यहाँ कोई खास संपर्क नहीं हुआ है। ऐसा अनुमान भी लगाया जाता है कि इस अनोखे island पर चालीस से लेकर चार सौ लोग हो सकते हैं। यहाँ के लोग बाहरी दुनिया से संपर्क बिल्कुल नहीं चाहते। साल दो हज़ार चार में आई सुनामी के वक्त सरकार ने कोस्ट गार्ड के हेलीकॉप्टर sentinel island पर भेजे थे ताकि सेंटिनली आदिवासियों की मदद की जा सके, लेकिन आदिवासियों ने हेलीकॉप्टर पर ही तीर चलाने शुरू कर दिए। साल दो हज़ार छह में दो मछुआरे अपनी नाव समेत भटककर इस island के करीब पहुंच गए थे। सुबह तक आदिवासियों ने उन्हें मार डाला। ऐसी एक घटना है दो अगस्त उन्नीस सौ इक्यासी की, जब प्रिमरोज नाम की एक कार्गो शिप बांग्लादेश और ऑस्ट्रेलिया के बीच ट्रेवल कर रही थी। मॉनसूनी तूफान के कारण इस शिप का संतुलन बिगड़ जाता है और ये बंगाल की खाड़ी में north sentinel island के कोरल रीफ में जाकर फंस जाती है। इस शिप में सवार लोग कुछ कारणों की वजह से लाइफ बोट का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे थे। कुछ दिन ऐसे ही गुजर गए और इसी दरमियान क्रू ने देखा कि कुछ लोग उनकी तरफ आ रहे हैं, लेकिन उन्हें इस बात को समझने में जरा भी देर नहीं लगी कि ये लोग उनकी मदद के लिए नहीं बल्कि उन पर अटैक करने आ रहे हैं। ये लोग कोई और नहीं बल्कि सेंटिनली जनजाति के लोग ही थे।
जो शिप पर सवार लोगों पर हमला करने के लिए अपने तीर कमान के साथ इनकी तरफ बढ़ने की तैयारी कर रहे थे। तभी शिप के कमांडर ने एक इमरजेंसी मैसेज जारी किया, Wild man estimate more than fifty carrying various homemade weapons are making wooden boats, worrying they will board us at sunset. All crew members lives not guaranteed. एक हफ्ते बाद इंडियन नेवी में हेलीकॉप्टर भेजा और सभी की जान बचा ली गई। आज भी इस खाली शिप को north sentinel island के पास देखा जा सकता है। ब्रिटिशर्स के इस island पर हस्तक्षेप के बाद से ही इसकी पॉपुलैरिटी तो बढ़ी, लेकिन यहाँ की ट्राइब्स में से जंगील ट्राइब उन्नीस सौ बीस तक पूरी तरह से खत्म हो चुकी थी। ग्रेट अंडमानीज कहे जाने वाली दस जातियों में करीब सात सौ व्यक्ति एक जाति के थे, उसमें से अब करीब साठ ही बचे हैं। ओंग जाति जिसमें अब भी करीब सौ लोग शामिल हैं, बट ये लोग हिंदुस्तान के साथ काफी हद तक घुल मिल चुके हैं। वहीं जारवा जाति के लोगों की गणना एक समय नौ हज़ार से भी ज्यादा थी, जो फिलहाल साढ़े तीन सौ के आसपास ही बची है। वहीं आखिर में सेंटिनल जनजाति के लोग चालीस से लेकर चार सौ तक हो सकते हैं। इसके बारे में कोई परफेक्ट अंदाजा नहीं है। ये जाति हमारे बीच एक ऐसी जाति है जिसका मॉडर्न टेक्नोलॉजी या आसपास के लोगों से कोई भी कनेक्शन नहीं है। साल अठारह सौ सड़सठ में एक इंडियन मर्चेंट शिप का north sentinel island के पास एक्सीडेंट हो गया था। इस शिप में करीब सौ से अधिक लोग सवार थे। करीब तीसरे दिन शिप पर सवार यात्रियों पर लाल रंग से रंगी हुई नाक, छोटे बाल और तरह तरह की आवाज निकालने वाले लोगों ने अटैक कर दिया था। ब्रिटिश इंडिया की रॉयल नेवी की वजह से ये सभी लोग बच पाए। उन्नीस सौ चौहत्तर में एक फिल्म डिवीजन के निर्देशक प्रेम वाडिया बाईस मिनट की एक documentary man in search of a man के लिए अंडमान निकोबार की जनजातियों की शूटिंग करना चाहते थे। उन्होंने एक स्ट्रेटेजी बनाई कि वे अंडमानीज आदिवासियों के लिए गिफ्ट जैसे कि मछलियां, नारियल और कुछ लोहा लेकर जाएंगे। ये लोग सारी चीजें island के एंट्रेंस पर छोड़ देते थे और थोड़े दूर जाकर ये ऑब्जर्व करते थे कि ये लोग इन्हें एक्सेप्ट करते हैं या नहीं। उनकी ये ट्रिक सफल हुई और उन्होंने जारवा आदिवासियों से संपर्क किया, लेकिन ये ट्रिक सेंटिनल जनजाति के साथ काम नहीं आई। सेम ऐसा ही जब इस टीम ने sentinel island पहुंचकर किया तो सेंटिनली लोगों ने इन पर तीर बरसाने शुरू कर दिए। इन तीरों से यूनिट का एक सदस्य जख्मी भी हो गया। अब आप सोच रहे होंगे कि ये जाति इतनी अग्रेसिव है क्यों? अब सेंटिनल जनजाति के लोग इतने अग्रेसिव क्यों हैं, इस बात का तो हम अंदाजा नहीं लगा सकते, लेकिन कुछ थ्योरी है जो British naval officer Maurice Vidal Portman को ब्लेम करती है। दरअसल साल अठारह सौ अस्सी में मॉरिस ने सेंटिनल जनजाति के कपल और चार बच्चों को किडनैप कर लिया था। ऐसा करने के पीछे उनकी मंशा सेंटिनल जाति के लोगों के बारे में स्टडी करना थी। इनमें से उस कपल की मौत हो गई क्योंकि उनके पास कुछ बीमारियों के अगेंस्ट जेनेटिक इम्यूनिटी नहीं थी। शर्मिंदा होकर पोर्टमैन ने बच्चों को कुछ उपहारों के साथ द्वीप पर लौटा दिया। शायद यही सबसे बड़ी वजह है कि सेंटिनल जनजाति के लोग मॉडल दुनिया से कोई भी ताल्लुक रखना नहीं चाहते। इसके बाद भारत सरकार ने इन लोगों से संपर्क साधने के कई प्रयास किए। इसमें मुख्य भूमिका निभाई टी एन पंडित और मधुबाला चट्टोपाध्याय ने। उन्नीस सौ इक्यासी के बाद कई बार टी एन पंडित सेंटिनल जनजाति के लोगों के लिए गिफ्ट्स लेकर इनके पास जाने की कोशिश करते रहे, लेकिन वे कामयाब नहीं हो पाए।
उन्नीस सौ इक्यानवे में इंडियन प्रोजेक्ट्स के कुछ लोगों ने सेंटिनल जाति के लोगों के साथ करीब दस मिनट बिताए थे और कुछ दिनों बाद ही टी एन पंडित भी इस island पर पहुंचे और इस बार उन्हें सेंटिनल लोगों से संपर्क करने में सफलता मिली। उन्होंने देखा कि सेंटिनल आदिवासियों के पास मेटल के हथियार थे जो शायद उन्होंने प्राइमरोज शिप को तोड़कर बनाए थे। उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद भारत सरकार ने इस island पर लोगों की आवाजाही के लिए संपूर्ण तौर पर मनाही जाहिर की थी। बावजूद इसके कुछ लोगों का मानना है कि हमें सेंटिनल लोगों के साथ कम्युनिकेट करके उनसे संपर्क साधना चाहिए। वहीं कुछ का कहना है कि बाहरी दुनिया के संपर्क में आते ही इन लोगों को तमाम तरह की बीमारियां होने का खतरा है। अगर हम में से कोई भी इंसान निहत्था भी aadivasi लोगों के बीच टहलने भर गया तो उन्हें इन्फ्लुएंजा, चिकन पॉक्स जैसी कोई भी बीमारी हो सकती है और इन लोगों की बची खुची आबादी का भी दुनिया से नामो निशान मिट जाएगा। भारत सरकार के अनुसार इस island पर रहने वाले लोगों की इस island पर संप्रभुता है और उनके पास इसकी सीमाओं की रक्षा करने का भी अधिकार है। इसलिए किसी भी aadivasi पर शिकारी, चोर या घुसपैठिए की हत्या के लिए कोई मुकदमा नहीं चलाया जाएगा। एयरक्राफ्ट और सैटेलाइट से इस island पर आज भी नजर रखी जाती है ताकि तूफान या बाढ़ से लोगों को बचाया जा सके। लेकिन ये बात तो साफ है कि ये लोग किसी भी बाहरी का अपने मामलों में हस्तक्षेप बिल्कुल नहीं चाहते। नॉर्थ सेंटिनल जनजाति के लोग बेहद हिंसक और खतरनाक हैं। शायद यही वो सबसे बड़ा कारण है जिसकी वजह से सभ्य दुनिया का कोई भी इंसान अब तक इनके पास पहुंच नहीं सका है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।